The coders T V. तो लास्ट की वीडियोस में हम लोगों ने Hibernate मैपिंग्स की कई सारी वीडियोस देखी थी और हम लोगों ने चार तरीके की Hibernate मैपिंग्स देखी थी, जिसमें से हम लोगों ने one to one mapping, one to many mapping, many to one mapping और Many-to-Many Mapping के बारे में समझ लिया था। अब आज की वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं Hibernate में दो तरीके की लोडिंग होती है ऑब्जेक्ट की। ठीक है, जब तुम ऑब्जेक्ट गेट करते हो मेमोरी से तो उसमें दो तरीके की लोडिंग होती है, Lazy Loading और Eager Loading. तो ये क्या होता है हम लोग आज इसको थोड़ा समझने वाले हैं, Lazy Loading और Eager Loading क्या होता है। तो Lazy Loading और Eager Loading क्या होता है बहुत ही सिंपल टर्म्स में हम लोग समझेंगे। देखो सिंपल शब्दों में होता है, Lazy Loading का मतलब ये होता है कि जब किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े हमें तब हमें उसको निकालना हो। ठीक है, ठीक है। और Lazy Loading का मतलब, Eager Loading का मतलब क्या होता है कि ज़रूरत पड़े उससे पहले ही हम लोग किसी चीज़ को निकाल लेते हों। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ क्या लिखा है Eager Loading में, it is a design pattern in which data initialization occurs on the spot. तो यहाँ पर वो क्या कह रहा है कि डेटा इनिशियलाइजेशन जो होता है वो हो जाता है ऑन the spot. ठीक है, मेरा कहने का मतलब भी वही था कि जब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो वो अगर इमीडिएटली हो जाती है ऑन the spot तो उसको बोलते हैं Eager Loading. और अगर उसमें थोड़ा समय लगता है या फिर वो बाद में जा कर के होती है जब हमें एक्चुअल में उसकी नीड होती है तो उसको बोलते हैं Lazy Loading. सिंपल मतलब Eager Loading का मतलब कि किसी चीज़ की हमें ज़रूरत पड़े उससे पहले ही हमको वो चीज़ अवेलेबल हो जाए, उसके ज़रूरत पड़ने से पहले ही, तो उसको बोलते हैं Eager Loading. और Lazy Loading का मतलब क्या होता है, it is a design pattern in which that we use to defer initialization of an object as long as it is required. ठीक है, तो मतलब हम इस चीज़ को ये कह सकते हैं कि जब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी उस टाइम पे हमें वो चीज़ मिले। दो चीज़ें होती है ना कि किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तब वो चीज़ मिलना और किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े बिना ही उसके पहले वो चीज़ मिल जाना, तो बस वही फ़र्क है। ईगर का मतलब समझ लो जल्दी, सिंपल शब्दों में ईगर का मतलब समझ लो जल्दी, ठीक है, और लेज़ी का मतलब समझ लो लेट। ठीक है, लेज़ी का मतलब समझ लो लेट। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम लोग Java में अचीव करते हैं ये फंक्शनैलिटी तो कैसे करते हैं, तो अगर हमको Lazy Loading करनी है तो उसके लिए हम लोगों को ये लगाना होता है property fetch equals to fetch type dot lazy. और अगर हम लोगों को ईगर फेचिंग करनी है मतलब जल्दी करनी है तो उसके लिए हम लोग लगाते हैं fetch equals to fetch type dot eager. ठीक है, अब देखो एक्चुअली में ये क्या होता है तुमको अब हम समझाते हैं कि Eager Loading क्या होती है, Lazy Loading क्या होती है। देखो तुम्हारे पास लेट सपोज कार्ट होता, एक कार्ट है और एक तुम्हारे पास आइटम है। ठीक है, कार्ट जो है कई सारे आइटम्स से बिलोंग करती है। ठीक है, मतलब कि एक कार्ट के अंदर One-to-Many का रिलेशनशिप यहाँ लगेगा, एक कार्ट के अंदर मल्टीपल आइटम्स हो सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई One-to-Many Mapping इधर से।
अब अगर आइटम्स के नज़रिए से बात करें तो many items belong to one cart, मतलब कई सारे आइटम्स होंगे यहाँ पर जो कि एक कार्ट को बिलोंग करते होंगे, ठीक है। तो ये Many-to-One हो गया। Let suppose कि कोई एक यूज़र आता है और उसने कार्ट की आईडी दी कार्ट गेट करने के लिए, let suppose one zero one, ठीक है। तो उसको कार्ट की आईडी के साथ साथ अगर उसको आइटम्स के बारे में भी पता चल जाए, ठीक है, कार्ट की आईडी के साथ साथ अगर उसको आइटम्स के बारे में भी पता चल जाए तो उसको बोलेंगे Eager Loading, ठीक है। मतलब उसको कार्ट, उसने कार्ट की प्रॉपर्टीज़ को गेट किया, उसने कार्ट के ऑब्जेक्ट को प्रिंट किया। Let suppose उसने सिस्टम जो है Session का यूज़ करके Session डॉट गेट और यहाँ पर उसने जो है कार्ट का ऑब्जेक्ट निकाला, कार्ट डॉट क्लास। अभी तक हम लोग करते आ रहे थे, ये चीज़ पता होगा तुमको कैसे गेट करते हैं। Session डॉट गेट किया और यहाँ से let suppose उसने कार्ट का यहाँ पर जो है ऑब्जेक्ट निकाल लिया। अब इन केस अभी इस टाइम पे क्या होगा, हमने सिर्फ कार्ट का ऑब्जेक्ट निकाला है, इस ऑब्जेक्ट को यूज़ नहीं किया है कहीं भी, इस ऑब्जेक्ट को सिर्फ निकाला है, इस ऑब्जेक्ट को कहीं भी यूज़ नहीं किया है। अब अगर Eager Loading यहाँ पर होती तो इस पॉइंट ऑफ इस पॉइंट पे हमको कार्ट का डेटा तो मिल ही जाता और कार्ट के अंदर जो आइटम्स आइटम है, मतलब कार्ट से जो आइटम्स बिलोंग करते हैं उनका डेटा भी मिल जाता, ठीक है। Let suppose उसको, जैसे कि तुमको यहाँ पर तुमने कार्ट का ऑब्जेक्ट जो है गेट कर लिया है, ठीक है, इस पॉइंट पे, मतलब इस पॉइंट पे इतनी चीज़ लिखने के बाद तुमको अगर यहाँ पर कार्ट का डेटा और आइटम्स का डेटा दोनों मिल जाता है तो तो तुम उसको कहोगे Eager Loading. Lazy Loading कब होती है? जब तुम स्पेसिफिकली बताओगे C dot get item, cart dot get item, जब तुम स्पेसिफिकली यहाँ पर बताओगे कि you need item, you need item, जब तुम यहाँ स्पेसिफिकली बताओगे उस टाइम पे वो चीज़ प्रोवाइड करी जाए तुमको, उसको बोलते हैं Lazy Loading, ठीक है। मतलब समझ में आया? सिंपल सा मतलब यही था कि let suppose तुमने पहले सबसे पहले इतनी सी स्टेटमेंट लिख दी, cart C is equals to session dot get cart dot class और वन जीरो वन नंबर की कार्ट तुमने मंगा ली। तो इस पॉइंट पे अभी ये जो तुम्हारे पास ऑब्जेक्ट जिस कार्ट का दिख रहा है इसको तुमने कुछ भी यूज़ नहीं किया है, सिर्फ ये ऑब्जेक्ट तुमको जस्ट अभी मिला है। अगर इस पॉइंट पे तुम्हारे पास इस ऑब्जेक्ट के अंदर कार्ट की डिटेल भी आ जाए और अगर आइटम्स की डिटेल भी आ जाए तो उसको हम बोलेंगे Eager Loading. अब क्वेश्चन यहाँ ये आता है, पता कैसे चलेगा कि इस अभी इस पॉइंट पे बिना प्रिंट कराए तो पता चलता नहीं है, जब प्रिंट कराएंगे तभी पता चलेगा। अगर अगर इस पॉइंट पे जब हम लोग Hibernate को एग्जीक्यूट करेंगे अपने प्रोग्राम को, तो हमारे कंसोल पे जो है क्वेरीज प्रिंट होती है, तुमको पता ही होगा कि कंसोल पे हमारे यहाँ क्वेरी प्रिंट होती है। तो उस पॉइंट पे अगर कार्ट के मतलब सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कार्ट की क्वेरी चली हो और सेलेक्ट स्टार फ्रॉम आइटम्स की क्वेरी, दोनों की क्वेरी चली हो, तो उसको हम बोल देंगे Eager Loading. मतलब कार्ट को तो हमने यहाँ से फेच करा ही करा, साथ में आइटम भी फेच हो फेच हो गए, तो उसको बोलेंगे हम लोग Eager Loading. और let suppose अगर तुम्हें स्पेसिफिकली इस तरीके से मेंशन करके बोलना पड़ रहा है कि भैया हमें आइटम चाहिए और उसके बाद जा कर के select star from select star from क्या कहते हैं आइटम की क्वेरी चल रही है, तो समझ लो कि Lazy Loading है। मतलब तुमको जब ज़रूरत पड़ी उस पॉइंट ऑफ पे तुमको वो चीज़ अवेलेबल कराई गई, तो वो हो गई Lazy Loading. ठीक है, अब हम लोग ये चीज़ कैसे करते हैं वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर हमारा पैकेज ऑलरेडी बना हुआ है यहाँ पर Lazy Loading Eager Loading का, हम सिंपली ये एग्जांपल ऐसे ही परफॉर्म करके देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक क्लास डिक्लेयर कर लेते हैं कार्ट। ठीक है, कार्ट डिक्लेयर कर लेते हैं कार्ट्स, और साथ में जो है यहाँ पर हम लोग कार्ट्स के साथ साथ आइटम्स भी डिक्लेयर कर लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारी क्लास हो गई आइटम्स। अब इसके बाद Hibernate Configuration फाइल में हमको ये चीज़ बतानी भी पड़ेगी, तो I guess वो हम लोगों ने ऑलरेडी बता रखा है। ये देखो Lazy Loading के अंदर आइटम और कार्ट्स। ठीक है, अब इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, कार्ट्स के ऊपर एंटिटी लगाना पड़ेगा और यहाँ पर at the rate I D private I N T I D, ठीक है, उसके बाद प्राइवेट स्ट्रिंग कार्ट नेम, ठीक है, प्राइवेट स्ट्रिंग कार्ट नेम, और उसके बाद एक कार्ट के पास कई सारे आइटम्स हैं, मतलब One-to-Many का रिलेशन है, One-to-Many का रिलेशन है। तो यहाँ पर क्या होगा, private list of items items, ठीक है, ये हो गया private list of items items. अब इसके बाद हम सिंपली हमें क्या करना है यार, कुछ नहीं करना है, सिंपली हमें सोर्स यहाँ पर जनरेट कर देना है, कंस्ट्रक्टर, जीरो पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर, और साथ में उसके साथ हमें गेटर सेटर मेथड्स भी जनरेट कर देने हैं। और लास्ट में जो है हम हमेशा की तरह टू स्ट्रिंग मेथड भी जनरेट कर देंगे। तो ये हमारा हो गया टू स्ट्रिंग मेथड। ठीक है, ये हमारा टू स्ट्रिंग मेथड हम लोगों ने यहाँ जनरेट कर दिया इधर। अब इसके बाद बात आती है आइटम्स की क्लास की। तो let suppose यहाँ हमने एंटिटी डिक्लेयर कर दिया और ऊपर डिक्लेयर कर दिया आईडी, इधर है हमारा प्राइवेट I N T I D, उसके बाद है प्राइवेट स्ट्रिंग आइटम नेम, ये हो गया। अब इसके बाद कई सारे आइटम बिलोंग करते हैं एक कार्ट को, मतलब Many-to-One का रिलेशनशिप, Many-to-One, Many-to-One का रिलेशनशिप। कई सारे आइटम्स बिलोंग करते हैं एक कार्ट को, मतलब कार्ट्स हो जाएगा इधर, ठीक है। अब यहाँ पर हम स्पेसिफिकली बता देंगे कि यहाँ पर जो है इधर इस इधर वाले कॉलम में हम इधर बता देंगे कि जो है नया कॉलम बनाए जो हम रहे होंगे फॉरेन की वाला कॉलम, वो इधर बनेगा कार्ट्स आइटम्स टेबल में। तो यहाँ हमने सिंपली बता दिया मैप्ड बाय कार्ट्स, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर लिख दिया name equals to name equals to cart underscore I D, उसके बाद referenced column name equals to many to one के अंदर बत, ओ सॉरी इधर ही लिख दे रहे हैं, ठीक है। ज्वाइन कॉलम का यूज़ होगा। उसके बाद name equals to carts underscore I D, reference column name equals to I D, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग जो है अपना ज़ीरो पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर डिक्लेयर कर देंगे, कंस्ट्रक्टर फ्रॉम सुपर क्लास। उसके बाद हम जो है अपने गेटर सेटर मेथड डिक्लेयर कर देंगे और लास्ट में है हम जो अपना टू स्ट्रिंग मेथड डिक्लेयर कर देंगे। तो ये हो गया हमारा टू स्ट्रिंग मेथड। अब बात आती है ए पी पी क्लास की। अब हम लोग ए पी पी क्लास बनाएंगे। Let suppose यहाँ पर हमने ये ए पी पी क्लास बना ली, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद हम लोग ये लिखेंगे, उसके बाद new configuration configuration dot configure dot build SessionFactory, उसके बाद यहाँ हो जाएगा SessionFactory, SessionFactory dot open session, उसके बाद S S N S S N dot begin transaction, उसके बाद इधर हो जाएगा टी एक्स एन, ठीक है। इतना हो गया। अब उसके बाद हमको क्या करना है, सिंपली अपना डेटा सेट करना है। Let suppose अगर हम आइटम से शुरू कर, let suppose क्या होगा, हमारे पास सबसे पहले तो कई सारी कार्ड्स होंगी, ठीक है। तो सबसे पहले सही कई सारी कार्ड्स बना लेते हैं हम लोग। तो let suppose ये कार्ट वन है, तो carts one dot set I D मान लो one zero one, carts one dot set name मान लो क्लोथिंग, इस तरीके से हम लोग ने जैसे यहाँ किया। उसके बाद मान लो एक बार एक और कार्ट हम बनाते हैं, ये हो जाएगा carts two, carts two dot set I D one zero two, carts two dot set name ये हो जाएगा मान लो इलेक्ट्रॉनिक्स। इस तरीके से एक कार्ट और बना लेते हैं, न्यू कार्ड्स, उसके बाद इधर हो जाएगा carts three, carts three dot set I D one zero three, उसके बाद carts three dot set name, set name में let suppose हमने कर दिया ग्रोसरी मान लो, इस तरीके से। अब उसके बाद जो है हम कई सारे आइटम्स बना लेते हैं, ठीक है, कई सारे आइटम्स बना लेंगे।
या let suppose एक ही आइटम बना लेते हैं या दो आइटम चलो बना लेंगे। न्यू आइटम, ये हो जाएगा item one, items one dot set I D मान लो one, items one dot set item name, तो इसका आइटम नेम का नाम क्या हो जाएगा, मान लो टी शर्ट, ठीक है। और items one dot set cart, कौन सी कार्ट से बिलोंग करेगा ये, वन ज़ीरो, ये कार्ट्स वन से बिलोंग करेगा क्योंकि क्लोथिंग के अंदर आ जाता है। उसी तरीके से न्यू आइटम, न्यू आइटम, उसके बाद ये हो जाएगा item two, items two dot set I D मान लो two, items two dot set item name मान लो हो गया मोबाइल, ठीक है। उसके बाद items two dot set set cart, कौन सी कार्ट से बिलोंग करता है, इलेक्ट्रॉनिक्स, मतलब कार्ट्स टू से बिलोंग करता है, ठीक है। ये हो गया। अब उसके बाद हम यहाँ पर सबसे पहले तो इधर ये इसको नेम करेंगे, सबसे पहले तो सेट आइटम नेम। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है कार्ट सेव करेंगे। तो हमने S S N dot save, ये हमने कार्ट वन सेव कर दिया, उसके बाद ये कार्ट टू सेव कर दिया, उसके बाद ये कार्ट थ्री सेव कर दिया। उसके बाद यहाँ पर अब हम लोग सेव करेंगे ये आइटम वन, उसके बाद सेव करेंगे आइटम टू, ठीक है। उसके बाद हम लोग सिंपली कर देंगे session dot sorry T X N dot commit, T X N dot हमने कमिट कर दिया। अभी सबसे पहले हम जो है इसको पहले डेटा सेव करेंगे, उसके बाद हम लोग फेच करके देखेंगे कि उस समय हम लोग समझेंगे कि क्या Lazy Loading होती है और क्या Eager Loading होती है। तो अभी सबसे पहले हम लोग देखेंगे कार्ट्स और आइटम्स का डेटा यहाँ पर आया है कि नहीं आया है। तो ये let suppose तुम्हारी आइटम्स हैं और ये let suppose तुम्हारी कार्ट है, ठीक है। ये तुम्हारी कार्ट है, इधर कार्ट आईडी ये हो गई। तो ये तीन डेटा जो है इसको हटा दो, ये शायद पुराना था, एक सेकंड रुकना ज़रा। हाँ, ये ऊपर के तीन डेटा हटा दो, शायद ये पुराने थे, ठीक है। ये हो गया। अब उसके बाद ये आइटम हो गया वन ज़ीरो वन और one zero two, one zero one और वन ज़ीरो टू तुम्हारी क्या है, कार्ट आईडी है, ठीक है।
और कार्ट की आईडी ये हो गई, आइटम्स की आईडी वन और टू हो गई, ठीक है। आइटम्स की आईडी वन और टू हम लोगों ने कहाँ सेट करी थी, ये देखो वन और टू सेट करी थी, ठीक है। अब अभी बात आती है ये सेव करने का तो काम हो गया। अब जब हम लोग फेच करते हैं, मान लो हमने आइट जो है आइटम को या कार्ट को फेच किया मान लो, तो अगर हम कार्ट को फेच करेंगे तो कार्ट के अंदर जो है तुम्हारे यहाँ पर जैसे देखो हम लोग अगर क्या कहते हैं कार्ट्स को फेच करते हैं तो कार्ट्स के अंदर कितने आइटम्स होंगे वो भी तो पता चलेगा ना, उसका भी डेटा निकलेगा। अगर वो डेटा नहीं निकलता है तो उसको हम लोग बोलेंगे Eager Loading, मतलब वो ऑब्जेक्ट में अगर नहीं आता है तो मान लो Session डॉट गेट किया हमने और लिखा cards dot class, cards dot class लिखा और कार्ट आईडी हमारी क्या है मान लो वन ज़ीरो वन है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये हमारा इधर जो ऑब्जेक्ट आ गया। तो अभी इस पॉइंट पे अगर हम बात करें, अभी इस पॉइंट पे किस चीज़ की क्वेरी चलेगी हमको पता चल जाएगा, किसका डेटा निकल के आया है बाहर, ठीक है। तो तुम देखोगे अभी इस पॉइंट पे किसकी क्वेरी चली है, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कार्ट की क्वेरी चली है। इसका मतलब ये अभी क्या हुआ है, यहाँ पर Lazy Loading हुई है, ठीक है। अभी यहाँ पर ये क्या हुई है, Lazy Loading हुई है, ठीक है। मतलब बाय डिफॉल्ट यहाँ कार्ट के ऊपर क्या लगा हुआ है, Lazy Loading लगी है। कैसे लगी है, ऐसे लगी है, fetch equals to fetch type dot lazy, ठीक है। अभी अगर हम इसको दोबारा चला के दिखाएंगे तो देखना आउटपुट में कोई फर्क नहीं आएगा। तो बाय डिफॉल्ट अभी यहाँ पर Lazy Loading ही हो रही है, ठीक है। तुम देख सकते हो, देखना ये देखो Lazy Loading हो रही है। तो अभी क्या है कि ये Lazy Loading हुई है, तुमको यहाँ पर सिर्फ कार्ट का डेटा तुमको मिला है। अगर तुमको आइटम के बारे में जानना है तो तुम्हें स्पेसिफिकली कार्ट्स ऑब्जेक्ट के अंदर से आइटम को निकालना पड़ेगा। कैसे, carts dot get items dot length, मान लो हमको लेंथ चेक करनी है या साइज चेक करना है उसका, ठीक है। तो कार्ट साइज यहाँ से हमको पता चल जाएगा, कार्ट साइज कार्ट साइज हमको यहाँ से जो है पता चल जाएगा, ठीक है। तो अभी तुम देखोगे कि यहाँ पर दो सेलेक्ट क्वेरी चली होंगी। देखो एक सेलेक्ट यहाँ क्या बोल रहा है, null pointer because carts is null. अच्छा कार्ट्स is null क्यों, कार्ट्स नल क्यों, cart I D one zero one. ओ अरे एक प्रॉब्लम ये हो गई ना, हम लोग बार बार यहाँ क्रिएट कर दे रहे हैं, इसको अपडेट करना है हर बार, ये गलती कर दी हम लोगों ने। तो अभी क्या है, डेटा फिर से सेव करना पड़ेगा। इन सब चीज़ों को दोबारा कमिट करो, इन सबको अनकमिट करो और डेटा दोबारा सेव करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग हर बार वहाँ पर क्या लगाए हुए थे, क्रिएट लगाए हुए थे, तो हर बार नई टेबल क्रिएट करे दे रहा था वो। तो अभी देखना है यहाँ पर हमारे पास डेटा फिर से आ गया होगा, ठीक है। अब हम इसको वापस से कमेंट कर देते हैं, यहाँ पर इसको कमेंट कर देंगे और इन सब चीज़ों को अनकमेंट कर देंगे, ठीक है। अभी अगर हम देखो फिर से एक बार समझा देते हैं। अभी अगर let suppose हमने खाली सिर्फ ऑब्जेक्ट को निकाला है जस्ट अभी डेटाबेस से, ठीक है, तो अभी सिर्फ सेलेक्ट क्वेरी जो चली होगी वो कार्ट के लिए चली होगी, मतलब सिर्फ कार्ट्स को निकाला गया है, ठीक है। ये देखो अभी सिर्फ कार्ट्स को निकाला गया है। अब अगर हम लोग स्पेसिफिकली यहाँ बताएंगे यहाँ पर एक्सप्लिसिटली कि भैया आइटम के डेटा को भी निकालो कार्ट के अंदर से, क्योंकि कार्ट के अंदर ही तो आइटम है ना, ये देखो एरे लिस्ट आइटम की है, तो अगर हम लोग यहाँ पर एक्सप्लिसिटली बताएंगे तब जा करके जो है आइटम के लिए सेलेक्ट क्वेरी चलेगी। अभी खाली कार्ट के लिए सेलेक्ट क्वेरी चली है, ठीक है। तो अब तुम यहाँ देखोगे, देखो दो सेलेक्ट क्वेरी चली हैं, एक क्वेरी चली है ये, ठीक है, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कार्ट, और एक क्वेरी देखो आइटम के लिए भी चली है। देखो आइटम का साइज यहाँ पर तुमको दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर आइटम साइज लिखना चाहिए था, आइटम साइज लिखना चाहिए था, एक कार्ट के अंदर कितने आइटम है, ठीक है। तो यहाँ अगर आइटम का साइज लिखोगे तो तुम्हें दो सेलेक्ट क्वेरी यहाँ पर चली मिलेगी, ठीक है। तो तुम ये देखो पहली सेलेक्ट क्वेरी किसके लिए चली है, कार्ट के लिए चली है, ठीक है। दूसरी सेलेक्ट क्वेरी किसके लिए चली है, आइटम्स के लिए चली है। अभी इसको अगर हम कमेंट कर दें, ये देखो, तो तुम देखोगे कि एक ही सेलेक्ट क्वेरी चल रही है, ठीक है। तो Lazy Loading का मतलब ये होता है कि तुमको सामने से बताना पड़ेगा कि भैया इसका डेटा भी निकाल के दो हमें, तब वो लेजली लोड करेगा उसको, पहले से लोड नहीं कर देगा। देखो अभी एक ही क्वेरी चली है, सेलेक्ट क्वेरी किसके लिए चली है, कार्ड्स के लिए चली है, क्योंकि तुमने कार्ड्स यहाँ से निकाला है। लेकिन कार्ड्स के अंदर जो आइटम्स बिलोंग करते हैं उसको कौन निकालेगा, तो उसको निकालने के लिए हमें स्पेसिफिकली बताना पड़ रहा है भैया इसको भी निकाल दो, ठीक है, तब जा करके वो उसको सेलेक्ट करके निकालेगा। तो अब तुम देखना दो सेलेक्ट क्वेरी चलेंगी, ये देखो, ये देखो दो सेलेक्ट क्वेरी चल रही हैं, ठीक है, दो सेलेक्ट क्वेरी चल रही हैं। आइटम साइज तभी यहाँ पर देखो वन आ रहा है, ठीक है, क्यों? क्योंकि वो प्रोडक्ट, वो कार्ट, जिस ऐसी कोई कार्ट है जिसके अंदर मतलब वन जीरो वन वाली जो कार्ट है उसके अंदर एक ही आइटम तो पड़ा हुआ है, ठीक है, एक ही आइटम पड़ा हुआ है। अभी let suppose यहाँ पर हम एक डेटा इंसर्ट कर दें कि वन जीरो वन जिसकी आईडी है मान लो थ्री और वन जीरो वो मान लो है पैंट, ठीक है, तो अब उसका देखना साइज तुम दो हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्यों? क्योंकि क्लोथिंग वेयर जो है, क्लोथिंग वेयर यहाँ पर जो कार्ट्स आईडी टू है, मतलब क्लोथिंग की जो कार्ट्स है, क्लोथिंग की कार्ट्स आईडी क्या है, वन जीरो वन है। तो वन जीरो वन कार्ट में कितने आइटम पड़े हैं, टी शर्ट और पैंट दो पड़े हैं, तो साइज देखो दो आ गया, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा Lazy Loading. अब हम चाहते हैं कि भैया हमें स्पेसिफिकली बताना ना पड़े, हम जैसे ही जो है यहाँ पर ये हम लोगों को वो ना करना पड़े, Lazy Loading ना करनी पड़े, हम सिंपली जो है ऑब्जेक्ट अगर एक बार निकालें यहाँ से, इस ऑब्जेक्ट अगर एक बार निकालें तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर जो है तुम्हारा आइटम्स भी आना चाहिए, हमको ऐसे स्पेसिफिकली बताना ना पड़े, ठीक है। तो let suppose हमने इसको अभी के लिए कमेंट कर दिया, ठीक है, ये Lazy Loading का कोड हो गया। अब हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना है, खाली ईगर कर देना है, बस ईगर, ये हुआ Eager Loading, ठीक है। अब हम क्या अब हम क्या करेंगे, हम फिर से जो है वही चीज़ करेंगे, हम सबसे पहले कार्ड्स को निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये तुम्हारी हो गई Eager Loading. अब तुम देखोगे कि यहाँ पर दो सेलेक्ट क्वेरी चली होंगी, देखना, एक चली होगी कार्ड्स के लिए, एक चली होगी आइटम के लिए। देखो यहाँ पर इनर ज्वाइन की क्वेरी चली है, समझ रहे हो, ज्वाइन की क्वेरी मतलब चली है कि कार्ड्स भी निकाल रहे हो और उसके अंदर ज्वाइन करके आइटम्स भी निकाल रहे हो, तो दोनों चीज़ें निकल के बाहर आ रही हैं, ठीक है, दोनों चीज़ें निकल के बाहर आ रही हैं। अच्छा, एक चीज़ हम लोग और टेस्ट करके देख सकते हैं कि let suppose यहाँ पर हमने लेज़ी लगाया हुआ है और let suppose अगर हम यहाँ से जो है इसको प्रिंट करते हैं कार्ड्स के उसको ऑब्जेक्ट को, तो यहाँ पर क्या होता है, I think error आ जाएगी। हाँ, तो cards dot get I D तुमने कर लिया, ठीक है, cards dot get I D तुमने उसके बाद कार्ड्स डॉट गेट नेम कर लिया, ठीक है। तो तुम ऐसे करके निकाल सकते हो डेटा, ठीक है। उसके बाद तुमने यहाँ पर cards dot get items dot get index zeroth index, क्योंकि एरे लिस्ट के जीरोथ इंडेक्स में डेटा पड़ा हुआ है, एक ही डेटा है ना हमारे एरे लिस्ट में। अच्छा दो डेटा है सॉरी, क्योंकि हमारी इस कार्ड के अंदर अब दो डेटा आ गए हैं। तो मान लो पहला डेटा जीरोथ इंडेक्स के निकालना है, फिर उसके अंदर डॉट गेट नेम कर रहे हैं, इस तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी अगर हम इसको चलाएंगे तो तुम देखोगे अब यहाँ पर दो सेलेक्ट क्वेरी चली होंगी, क्योंकि हम लोग स्पेसिफिकली निकाल रहे हैं आइटम को बाहर। लेकिन अगर हम लोग let suppose item को ना निकालें तो अभी के लिए फ़िलहाल यहाँ एक ही सेलेक्ट क्वेरी चली है, ठीक है। तो ये Lazy Loading हो गई, ठीक है। तो ये देखो तुम देख सकते हो एक ही सेलेक्ट क्वेरी चली है। अब यही अगर इसको यहाँ पर हम जो है ईगर कर दें, ठीक है, अब उसके बाद जो हम यहाँ पर हम इसको चला के देखें, ठीक है, इसको अगर हम लोग चला के देखें और अब हम इसको कार्ड्स करें। अच्छा तुमको एक चीज़ और बता, तुमने ध्यान नहीं दिया, यहाँ नोटिस तुमने नहीं किया, देखो नोटिस तुमने क्या नहीं किया कि अगर यहाँ पर हम फेच करे हुए थे, यहाँ पर क्या करे थे, fetch type fetch dot lazy lazy किए हुए थे, और तुमने एक चीज़ यहाँ ये देखी होगी कि हम जब क्या कहते हैं ऑब्जेक्ट को प्रिंट कर रहे थे, हम जब ऑब्जेक्ट को प्रिंट कर रहे थे तो नल पॉइंटर एक्सेप्शन आ रही थी। क्यों नल पॉइंटर एक्सेप्शन क्यों आ रही है, ठीक है, यही मेरा कहना है, नल पॉइंटर एक्सेप्शन क्यों आ रही है, सोचो।
इस पॉइंट पे जब हम कार्ड्स को प्रिंट कर रहे हैं तो ये ये क्या कुछ एक्सेप्शन आ रही है ना, कुछ स्टैक ओवरफ्लो कुछ तो आया है शायद, हाँ स्टैक ओवरफ्लो आया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमने तुमको बोला ना Lazy Loading हुई है। अभी तुम क्या है कार्ड्स को प्रिंट कर रहे हो, ठीक है, लेकिन कार्ड्स के अंदर तुम्हारे आइटम्स तो अवेलेबल अभी हुए नहीं है, खाली आईडी नेम पड़ा हुआ है, आइटम्स तो अभी अवेलेबल हुए नहीं है। आइटम्स तो तुमको स्पेसिफिकली यहाँ बताना पड़ेगा डॉट लगा करके इस तरीके से, समझ रहे हो, इसीलिए तुम जो है इसको प्रिंट नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी, एरर will come here, ठीक है, because items array list is not present, items की एरे लिस्ट यहाँ पर अभी प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। अब यही अगर तुम्हारे पास Eager Loading होती तो तुम सिंपली इसको प्रिंट कर देते, देखो, क्योंकि Eager Loading क्या है, तुम्हारे लिए डेटा एडवांस में निकाल कर रख देता, ठीक है, तो उसको मिल जाता। फेच में या लेजी में क्या हो रहा था कि वो तुम्हारे सिर्फ कार्ट को निकाल रहा था, कार्ट के अंदर ये आइटम्स की एरे लिस्ट नहीं निकाल रहा था, तो प्रिंट करते टाइम एरर आ जा रही थी। अभी अगर इसको हम चला के देखेंगे तो I guess आ जाना चाहिए, इस बार कोई एरर नहीं आनी चाहिए। एरर आ गई, कुछ और ये वजह से हुआ है, स्टैक ओवरफ्लो जो आया है कुछ और वजह से आया है। तो यहाँ पर आइटम्स के अंदर तुम्हारा ये पड़ा हुआ है ईगर, चलो ठीक है, लेकिन फिर भी तुम देख सकते हो एरर जो भी आई हो उसकी बात अलग है। तुम देख सकते हो यहाँ पर जो है क्वेरी जो चली है वो इनर ज्वाइन चली है, जबकि अभी यहाँ पर हमने जो है मान लो हम प्रिंट भी अगर ना करें, मान लो हम प्रिंट भी ना करें और सिंपली एक्सेस करते हैं इसको, ठीक है, मान लो हम प्रिंट नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये देखो अभी मान लो हम प्रिंट इसको नहीं करते हैं Eager Loading को, ठीक है, फिर भी तुम देख सकते हो यहाँ पर जो है सेलेक्ट क्वेरी चली है दोनों लोगों के लिए, कार्ड्स और आइटम दोनों के लिए, ठीक है। लेकिन यही अभी अगर हम हटा दें और यहाँ पर Lazy Loading करें और इधर इसको जो है हम लेज़ी कर दें यहाँ से लेज़ी, तो तुम देखोगे कि खाली एक ही सेलेक्ट क्वेरी चल रही है, ठीक है। I hope you समझ में आया हो तुमको, हमने बहुत बार डिफरेंस चेंज कर करके दिखाया कि Lazy Loading और वो क्या होता है, Eager Loading क्या होती है। सिंपली इसका मतलब यही होता है। देखो तुमको फिर से डायग्राम से हम बताते हैं, तो देखो डायग्राम से हम तुमको समझाते हैं क्या हुआ। तुमने यहाँ लिखा Session डॉट गेट, तुमने लिखा कार्ड्स, ठीक है, कार्ड्स, यहाँ लिखा कार्ड्स डॉट क्लास, और तुमने वन ज़ीरो वन पास कर दिया। तो अभी तुम्हारा जो यहाँ डेटा इधर आया है, इधर इस तरफ जो आया है ये कार्ड्स कार्ट इक्वल्स टू, ठीक है, इसके अंदर अभी तुम्हारी अगर आईडी होगी कार्ट की, ठीक है, इसके अंदर तुम्हारी कार्ट का नेम होगा, ठीक है, लेकिन इसके अंदर अभी जो तुम्हारी आइटम्स की जो लिस्ट पड़ी है, आइटम्स की जो लिस्ट पड़ी हुई है वो अभी क्या है, नल पड़ी हुई है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये Lazy Loading है। ये क्या है, Lazy Loading है, ठीक है, ये Lazy Loading है। तुम्हें यहाँ पर आइटम्स को निकालने के लिए तुम्हें स्पेसिफिकली बताना पड़ेगा कि भैया cards dot get item, item को भी निकालना है, निकाल दो आइटम को, इस तरीके से, ठीक है। अब यही अगर मान लो क्या कहते हैं तुम्हारी Eager Loading होती, ठीक है, यही अगर मान लो तुम्हारी Eager Loading होती, ठीक है, मान लो ये तुम्हारी Eager Loading है, और ठीक है सेम चीज़ तुमने करी, यहाँ से तुमको एक कार्ट का ऑब्जेक्ट मिला और तुमने क्या करा था, Session डॉट गेट तुमने किया था, और तुमने सिंपली जो है यहाँ पर लिख दिया था कार्ड्स डॉट क्लास और वन ज़ीरो वन लिख दिया था मान लो तुमने, ठीक है। तो यहाँ से तुमको जो है सिंपली जो है तुमको सबसे पहले आईडी मिल जाएगी, तुमको कार्ट की नेम भी मिल जाएगी और तुमको आइटम्स की एरे लिस्ट भी मिल जाएगी, जो भी इसके अंदर डेटा होगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं Eager Loading. यहाँ पर तुमको स्पेसिफिकली इस तरीके से बताना नहीं पड़ा, यहाँ पर तुमको कुछ ऐसे बताना नहीं पड़ा, सिंपली तुमको मिल गया। बस दोनों में फ़र्क क्या होता है, Lazy Loading जो होती है वो कैसे होती है, Lazy Loading जो होती है वो तुम्हारी होती है बाय डिफ़ॉल्ट, पहली बात तो होती है, लेकिन अगर तुमको फिर भी वो करना है, मेंशन करना है, तो ऐसे लिखा जाता है fetch type dot lazy, fetch equals to fetch type dot lazy. Eager loading कैसे होगी, यहाँ पर लिखोगे fetch equals to fetch equals to fetch type dot eager, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से लिखेंगे। तो I hope आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में। Till then keep learning. Shubham Nigam signing off.